हेलो एवरीवन, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे चैनल पर। आज की रेसिपी में हम सीखने वाले हैं हरे मटर की कचौड़ियाँ बनाना। ये कचौड़ियाँ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे गर्मा गर्म दम आलू के साथ खाएँगे तो मज़ा ही आ जाएगा। अगर आपने हमारे स्पेशल दम आलू वाली रेसिपी की वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर दिए गए आई बटन से देख सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। तो पहले चलिए मटर की कचौड़ियाँ बनाना सीखते हैं। बहुत ही ईजी सी रेसिपी है, फटाफट बनेगी, वो भी कम इंग्रेडिएंट्स में। मटर की कचौड़ी बनाने के लिए हमने लिया है आधा किलो मटर 10 से 15 लहसुन के कलियाँ, चार हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया का पत्ता और एक स्पेशल सा मसाला पाउडर। इस मसाला को हमने बनाया है थोड़ा सा जीरा, धनिया, सूखी लाल मिर्च को भूनकर इसका पाउडर बना लिया है। और कचौड़ी बनाने के लिए हम यही मसाला आज इसमें यूज़ करेंगे। स्वाद के लिए हमने लिया है नमक और हींग। आटा को हमने थोड़ा सा नमक, चीनी और तेल से गूँथ कर रखा है पहले से ही ताकि ये सेट हो जाए। तो चलिए अब हम कचौड़ियों के लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। अब सबसे पहले कढ़ाई को गरम करके इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच रिफाइंड ऑयल। तेल अच्छे से गरम हो जाने पर डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और लहसुन को। इन्हें चलाते हुए हल्का सा भूनकर डाल देंगे मटर, हरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक और हल्दी को। इन्हें अब दो से तीन मिनट चलाते हुए भून लेंगे। मटर को हमने 50 परसेंट ही पकाया है। गैस के फ्लेम को बंद करके इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे, फिर इसे मिक्सी में डालकर इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट हमारा रेडी है तो अब हम इसी कढ़ाई में फिर से डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाने पर डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हींग। थोड़ा सा इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे, फिर मटर के पेस्ट को डाल देंगे। इसमें अब जीरा, धनिया, लाल मिर्च वाले पाउडर को भी ऐड करेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करते हुए इसे चलाते हैं। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखना है और लगातार इस मिक्सचर को चलाते रहना है ताकि यह कढ़ाई के तले में ना लगे। दो से तीन मिनट इसे चलाते हुए पकाएँगे। फिर सबसे लास्ट में धनिया पत्ता को ऐड करके इसे एक बॉल में निकाल लेंगे। कचौड़ी के लिए स्टफिंग और आटा तो रेडी है। आटा को फिर से थोड़ा सा गूँथ कर इसे स्मूथ कर लेंगे। फिर इससे छोटी छोटी लोइयाँ काट लेंगे, जैसे हम लोग पूड़ियाँ बनाने के लिए लोई काटते हैं, कुछ उसी तरह की।
लोई को स्मूथ करके इस पर सूखा आटा लगाएँगे, फिर दोनों अंगूठों को बीच में रखते हुए एक कटोरी जैसा शेप बना लेंगे। बहुत ही इजी सा प्रोसेस है, आप सभी को तो आती भी है। फिर अब इसमें एक चम्मच मटर के मिक्सचर को डालेंगे। किनारों को आपस में मिलाते हुए इसे बंद कर देंगे कुछ इस तरह से। इसी तरह से सभी लोइयों में हम मिक्सचर को भरकर इसे पहले से ही तैयार कर लेंगे। सभी लोइयों में हमने मिक्सचर को भर दिया है। अब इसमें सूखा आटा लगाकर इसे बेलेंगे। जैसे हम लोग पूड़ी बनाने के लिए इसे बेलते हैं, ठीक वैसा ही इसे बेलना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। कचौड़ियों को हमने बेल लिया है तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। अब कढ़ाई में डालेंगे काफ़ी सारा रिफाइंड ऑयल। तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जब बढ़िया गर्म हो जाएगा तब इसमें हम कचौड़ी को डालेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखना है। कचौड़ी को उलट पलट कर दोनों तरफ़ से अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसी प्रोसेस से हम सभी कचौड़ियों को फ्राई करेंगे। दोस्तों, ये कचौड़ियाँ सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म दम आलू चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसी तरह से आप भी मटर की कचौड़ियाँ बनाकर खाएँ और हमें ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। कचौड़ी हमारी रेडी है। दम आलू के साथ इसे हमने सर्व कर लिया है। इसे हम तोड़ के दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, मटर इसमें भर भर के है। रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर कर दे, ताकि हमारी ऐसी ही टेस्टी रेसिपीज़ आगे भी आपको मिलती रहे। तो चलिए अब हम इसे जाते हैं खाने। आप भी बना डालिए अब इन मटर की कचौड़ियों को। मिलते हैं फिर से एक नए रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।